तो दोस्तों, रिलायंस jio कंपनी आए दिन अपने कस्टमर्स के लिए कुछ ना कुछ अच्छी सर्विस प्रोवाइड करती है, जिसमें रिलायंस jio के साथ साथ वो कस्टमर्स खुद भी अपने लिए मुनाफा कमा सकते हैं। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप किसी भी jio के कस्टमर का Recharge कराकर पैसे कमा सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर jio ने एक दो महीने पहले ही अपनी एक सर्विस लॉन्च की थी JioPOS light करके, जो कि एक प्ले स्टोर की एप्लीकेशन है। इसकी मदद से आप रिलायंस jio के साथ पार्टनरशिप कर, कर सकते हैं। उसके रिलायंस jio के नए कस्टमर भी आप ऐड कर सकते हैं और उनका Recharge भी करा सकते हैं और उनमें आपको मुनाफा भी मिलेगा। तो अगर आप भी रिलायंस jio के साथ पार्टनरशिप करना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले तो क्या करना है, आपको JioPOS light का मेंबर बनना होगा। तो उसके लिए कोई ज़्यादा मुश्किल काम नहीं है ये करना, मैं भी उसका मेंबर बना हूँ और आसान सी ही प्रोसेस है उसके लिए। तो इसके लिए आपको सबसे पहले करना क्या है कि प्ले स्टोर में जाकर उसकी ऐप को डाउनलोड करना है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे ये सब करना है खुद स्क्रीन रिकॉर्डर ऑन करके। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो जाहिर सी बात है कोई भी ऐप को डाउनलोड करना है तो अगर आप Android यूज़र है तो प्ले स्टोर में जाना है और आईओएस यूज़र है तो आपको ऐप स्टोर में जाना होगा। तो हमारे पास फ़िलहाल Android का डिवाइस है तो सबसे पहले प्ले स्टोर में जाते हैं और वहाँ पर आपको सर्च करना होगा JioPOS light. तो देखिए, ये सबसे पहले मैंने सर्च करके रखा हुआ है। तो देखिए, इस तरह की ये एप्लीकेशन आपके सामने आ जाएगी और इसको इंस्टॉल कर देना है। तो मैंने पहले से ही इसको इंस्टॉल करके रखा है, तो अभी ओपन करता हूँ इसको। तो दोस्तों, अब सबसे पहले तो अगर आप न्यू यूज़र ही होंगे तो आपको साइन अप यहाँ पर करना रहता है। तो आपको यहाँ पर साइन अप करके आपका ईमेल आईडी डाल देना है और आपका जो jio का मोबाइल नंबर है वही डालना है, कोई दूसरा मोबाइल नंबर इसमें नहीं चलेगा। तो आप पहले तो jio के कस्टमर होने चाहिए, ये बहुत ज़रूरी बात है। तो यहाँ पर आपको अपना jio का मोबाइल नंबर डाल देना है। तो अगर आपको सिर्फ Recharge पार्टनर बनना है तो Recharge पार्टनर में जाकर आपको जनरेट ओटीपी करना होगा और यहाँ पर आपके फ़ोन में जो ओटीपी आता है उसको डालकर यहाँ पर वैलिडेट ओटीपी में जाकर आपको यहाँ पर वेरीफाई करना होगा उसको। तो देखिए, मैं पहले से ही अपना रजिस्टर करके रखा है तो मैं यहाँ पर अभी नहीं कर सकता कुछ भी, तो मुझे यहाँ पर साइन इन करना होगा क्योंकि मैं इसका पहले से ही रजिस्ट्रेशन कर चुका हूँ। तो यहाँ पर साइन इन करना है और यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डाल देना है और उसके बाद फिर से जो ओटीपी जनरेट होता है वो मुझे यहाँ पर डाल देना है। तो कुछ इस तरह का इसका होम पेज आपके सामने नज़र आ जाएगा। तो यहाँ पर आप पहली बार इसको यूज़ कर रहे होंगे तो यहाँ पर आपका बैलेंस ज़ीरो दिखाई देगा।
तो दोस्तों मैं आपको पहले बता दूं कि इसमें होता क्या है। तो आपको यहाँ पर आपको पहले से ही अपना बैलेंस ऐड करके रखना होगा। तो आप जैसे ही किसी का Recharge करें तो सिर्फ आपको अपना पिन डाल देना है, उसके बाद तुरंत ही Recharge हो जाएगा। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आपके बैंक के अकाउंट में पैसे हैं तो तभी आप जब Recharge करेंगे किसी का तभी आपके बैंक के अकाउंट में से कटेगा, तो ऐसा नहीं होगा। आपको पहले ही आपके पैसे इसमें लोड करके रखने होंगे। तो इसमें पैसे लोड करने के लिए आपको यहाँ पर लोड मनी में जाना होगा और आपको पैसे यहाँ पर लोड करने होंगे। और इसकी मिनिमम जो रेंज है पैसे डालने की वो एक हज़ार तक की है। तो अगर आप पाँच सौ रुपये डालेंगे तो वो नहीं होगा, आपको कम से कम एक हज़ार रुपये इसमें लोड करने होंगे और आपको इसमें अपना बैलेंस तीन सौ तक मेंटेन करके रखना होगा, वरना वो आपको फ़ोन कॉल्स और मैसेज वगैरह आएगा और कुछ ज़्यादा नहीं होगा। और इसके अलावा यहाँ पर नीचे लिखा हुआ है कि your daily limit is rupees five thousand. तो इसकी लोड लिमिट आपकी डेली पाँच हज़ार है, आप पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा इसमें लोड नहीं कर सकेंगे। और मैं आपको बता दूं कि आप इसकी मदद से कितनी earning कर सकेंगे। तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप कोई भी Recharge करते हैं तो उसमें आपको फोर परसेंट आपका कमीशन मिलेगा। तो इसमें कैसा है, आप Recharge करने के बाद आपको कमीशन नहीं मिलेगा। आप जब पैसे लोड करेंगे तो आप जितना भी पैसा लोड करेंगे उससे चार परसेंट आपको ज़्यादा ही वहाँ पर मिलेगा, जो कि एक बहुत अच्छी बात है। और इसमें एक बात ऐसी है कि आपको इसमें Recharge करते वक्त ध्यान भी बहुत रखना होगा, क्योंकि आप यहाँ पर अगर Recharge करते हो तो आपको यहाँ पर जो ऑप्शन मिलता है Recharge करने का वो यहाँ पर देखिए आप नंबर डाल सकेंगे। यहाँ पर जो भी आप नंबर डालेंगे तो आपको बहुत ध्यान रखना होगा कि ये नंबर सही है। अगर गलत नंबर होगा तो किसी और को Recharge हो जाएगा और आपको पैसे गंवाने पड़ सकते हैं। और इसके अलावा इस ऐप के और भी कुछ फीचर्स है छोटे-मोटे, जिसे आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर माई earning में जाकर आप आपने कितनी कितनी earning की है वो आप देख पाएंगे। और इसके अलावा यहाँ पर पासबुक भी यहाँ पर आप देख पाएंगे, आपकी हिस्ट्री यहाँ पर आपको मिल जाएगी कब कब आपने Recharge किया है। इसके अलावा अगर आप यहाँ पर मेनू बार में जाते हैं तो यहाँ भी आपको कुछ ऑप्शंस मिल जाएंगे, जैसे कि यहीं से आप पैसे ऐड कर सकते हैं, Recharge कर सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर अपना एम पिन सेट कर सकते हैं। तो अगर देखिए आपको Recharge करना है तो आपको जो आपने जो एम पिन सेट करके रखा है वो डालना ज़रूरी है। इसके अलावा आप Recharge नहीं कर सकते, वो सिक्योरिटी के लिए ज़रूरी है। उसके बाद आप यहाँ पर अपने कस्टमर्स भी देख पाएंगे। तो देखिए यहाँ पर आपने जिसके जिसके भी Recharge करके रखे हैं वो सारे के सारे यहाँ पर मिल जाएंगे। तो अगर आप अपने कस्टमर्स में ही Recharge कराते हो तो मैं इसको ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, क्योंकि इसमें गलती के चांसेस कम है। अगर आप नंबर डालकर Recharge करेंगे तो अगर नंबर गलत हो गया और कुछ बड़ा Recharge हो गया तो आपको काफ़ी नुकसान हो सकता है।
तो दोस्तों ओवरऑल काफ़ी आसान प्रोसेस है jio की पार्टनरशिप की। अगर आप इसका पार्टनर बनना चाहते हैं, पैसे कमाना चाहते हैं, तो मैं आपको ज़रूर रिकमेंड करूंगा कि आप ऐसा कीजिए और थोड़े बहुत earning कर सकते हैं। आप इससे ज़्यादा कुछ तो नहीं कमा पाएंगे, लेकिन थोड़े बहुत पैसे आप ज़रूर इससे कमा पाएंगे। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और जो भी आपकी राय है, जो भी आपके सुझाव है, अगर कोई शिकायत भी है तो आप मुझे नीचे कमेंट ज़रूर करना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को subscribe नहीं किया तो सबसे पहले तो जाकर इस चैनल को subscribe कर दीजिएगा ज़रूर, क्योंकि हर नई वीडियो आपको समय पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। मिलते हैं एक और नई इंटरेस्टिंग और नॉलेजेबल वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।